ये वाला जो वीडियो होने वाला है, no bullshit वीडियो है अगर तुम्हें सिर्फ एक worksheet चाहिए और तुम्हें पूरा pattern खुछ से पता है मैं ये 30 days strategy के अंदर cash flow statement की पूरी according day wise worksheet simple कुछ question की बात कर रहा हूँ अगर तुम्हें सिर्फ वो चाहिए और तुम्हें मेरे से कोई strategy नहीं चाहिए description में वो worksheet उठाओ, day wise worksheet बनी है selected question है and thousand percent guaranteed उसमें से ही term two का question आने वाला है 10 साल की paper मत करो, कोई नई book मत खरीदो जितना बोला है बस उत्ता कर लो, worksheet उठागे तुम्हेरा पूरा काम हो जाएगा लेकिन अगर तुम्हें उनमें से हो जो एक average student हो जो एक below average student हो जो शायद कोई coaching afford नहीं कर पाया बड़े-बड़े institutions पे जाके नहीं पड़ पाया बड़ स्टिल उसका dream है कि भाई उसको 95% तो तोड़ना है भाई तो भाई तुम्हारा या खड़ा हुआ है और तुम्हें बताने आया है कि वो चाला की क्या करते हैं लोग जो अकर तुम भी करना शुरू कर दो तो तुम्हारे भी full marks आने पक्के हैं शुरूबात करते हैं इस 30 days strategies के अंदर सबसे पहले तो practice sheet जो मैंने दी है description में मैंने ये 30 days strategy का part 1 बनाना चालू किया है अभी link description में है cash flow statement की यहाँ पे तुम्हें practice sheet मिलेगी download करके रख लो अपने पास बहुत helpful होने वाली है शुरूबात करता हूँ इसके अंदर सबसे पहले point के साथ 30 days strategy में तुम्हें पढ़ना कैसे है देखो भाई तुम्हारा जो 10 days का है वो accounts strategy है पहले सबसे पहले अगर तुम core strong नहीं करोगे तो don't expect कि तुम्हारा business का paper बहुत अच्छा जाएगा eco का बहुत अच्छा जाएगा English का बहुत अच्छा जाएगा believe me उनके अच्छे जाने की chances बहुत जादा है जो paper खराब जा सकता है न वो है accounts और अगर वो खराब गया तो तुम कितना भी अच्छा score कर लो बाकी subjects में accounts को compensate नहीं कर पाऊगे and that is the reason तुमारा श्री गनेश उद्घाटन accounts के साथ होना चाहिए अगर तुम commerce के student होतो तो 10 days accounts strategy के अंदर सुन लो मैं ये दुबारा नहीं बताऊंगा और ना प्यार मोहबत से बताऊंगा क्योंकि ये कुछ आखरी 30 दिन है जो तुमारा result बना सकते है अब बिगार सकते हैं इस 10 दिन के accounts strategy के अंदर तुमारा जिस दिन day one चालू हो उधर से लेके four days plus one more day सिर्फ cash flow statement को जाएगा and एक चीज अगर तुम अभी भी मकारी कर रहे हो और तुमने balance sheet नहीं पड़ी है तो मैं तुमें समझा भी नहीं सकता तुम ये वीडियो छोड़के please for God sick जा सकते हो balance sheet आना बहुत ज़्यादा जरूरी है यानि अभी इस वीडियो के end होने के बाद आँखों में देख के बात कर रहा हूँ मैं अगर कोई चीज तुमसे मांग रहा हूँ ना तो वह balance sheet उठाओ और balance sheet पूरी की पूरी रट डालो याद कर डालो जो cash flow statement के अंदर दी हुई है now चार दिन के अंदर तुम्हारा सिर्फ cash flow statement चलेगा यानि तुम्हारा पूरा focus यहाँ पे होना चाहिए क्या accounts उठाओ sorry माफी चाहूँगा क्या E को उठालो बाबाजी बिल्कुल नहीं क्या BS की उठालो बिल्कुल यह छूना भी मत सबसे बक्वास दो subject है जिसके अंदर सिर्फ तुम्हे उल्लू बनाया जाता है कि इनको पढ़ना अभी से जरूरी है मत पढ़ो मैं कह रहा हूँ 20 days place से भी पढ़ लोगे तो भी full marks achieve कर लोगे अभी से पढ़ने से तुम्हें ID एक देर महीना याद नहीं रह जाएगा मैं तुमसे हफते भर बाद भी पूछूँगा तुम्हें ID का ठिकाना नहीं होगा So don't focus on those subjects जिनका अभी पढ़ने से मतलब नहीं है ये जो तुमारे 4 दिन जाने वाले ये वाले 4 दिन ये तुमारे cash flow को लेके जाएंगे Now day 1 पे तुम क्या करोगे अपने आपको relax करो तुम क्या करते हो पहले दिन जब पढ़ने बैठते हो ना तो तुमारा दिमाग चलता है मैं सब पढ़ लूँ आज पहले दिन 100% performance दे दूँ वहीं तो गलत हो बे क्यों करना पहले दिन 100% performance देना यार कुछ मत करो चिल आउट करो basics पढ़ना है तुमें और theory पढ़नी है सिर्फ operating activities की सब छोड़ दो cash flow from operating activities उठाओ बाबाजी ने बोला है कि operating activities की बारे में पढ़ना है तुमने उठाया तुमने सिर्फ operating activities की basics पढ़े theory पढ़ी कैसे profit निकाला जाता है कैसे non operating items जो income है और expenses non operating है उनको adjust किया जाता है current assets, current liabilities को कैसे treat किया जाता है बस उत्ता करना है अब जब तुम वो कर लो तो फिर तुम enter होगे day two में मैंने पहले दिन तुमारा बहुत easy रखा so that तुम उस momentum में आओ आगे, सब बहुत बढ़िया चल रहा है day two में आके ये concepts building के लिए तुमारे लिए एक step आगे बढ़ाने का time आ चुका है तुम क्या करोगे, तुम cash flow from operating activities उठाओगे जरा ध्यान से देखो, तुमें दो books में से कोई एक use करनी है अगर तुमारे यहां कोई और book चलती है, तो भी चलेगा मेरे को कोई problem नहीं है मैंने T.S.Girwal और D.K.Goyal क्यों लिखा यहां पे because यह बहुत जादा चलने वाली books है अभी revision books नहीं उठानी है यही तो गलती है तुम क्या करते हो, यहां पे आके revision books उठाना चालू कर देते हो और फिर तुम्हें समझ में नहीं आता है और मैं गलत कहा जा रहा हूँ अच्छों में revision books के साथ दिक्कत क्या है उन्होंने वो questions दे दिये हैं जो boards में आएंगे step by step pattern क्या है कौन समझाएगा तुम्हें मैं, यहां पे हूँ न तो तुम्हें क्या करना है solve करो 5 practicals without adjustments वाले तुमने पहले दिन theory पढ़ ली तुमने पहले दिन basics बना ली है अब तुम्हें कुछ नहीं करना 5 practicals solve करने है और यह ध्यान रखना इसके अंदर कोई adjustment नहीं होना चाहिए depreciation का adjustment अलग से taxation का adjustment अलग से debenture का adjustment नहीं, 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 कोई adjustment नहीं, कोई adjustment नहीं करना है तुम्हें सिर्फ focus करना है कि operating activities पे 5 practicals solve करो जिसके अंदर कोई additional adjustment नहीं है कोई complication नहीं है कोई tough task नहीं करना है तुम्हें उसके अंदर जैसे ही वो कर लिया तुम्हारे 2 दिन निकल चुके अब क्या होगा यहां तक 90% लोग give up कर चुके होंगे क्योंके strategies ऐसी follow थूर नहीं हो जाती है मतलब ठीक है तुम्हें time table बता दिया मैंने अब जरुवत ही नहीं है वही तो बोल रहा हूं मैं अभी तुम्हें adjustment पर पहुंच रही नहीं है तुम investing पर पहुंचे तुमने investing उठाया तुमने theory part को किया सबसे पहले investing क्या होता है non current assets आते है non current assets के अंदर total check non current assets होते वह कौन-कौन से होते हैं नहीं होने चाहिए कोई भी adjustment हो avoid करना depreciation accumulated depreciation purchase of additional machinery sale of machinery profit or gain loss on sale of machines सब avoid कर दो सिर्फ basic questions करो investing के जिसमें कोई additional information ना हो तुम्हें hardly दो practicals करने और मुझे मालूम है कि अगर मैं इतनी सलह दे रहा हूं उसकी बाद अगर मैंने तुम्हें questions करने को नहीं दिये तो तुम book में धूनते धूनते परेशान हो सकते हो मैंने बताया तुम्हें कि तुम ये books use कर सकते हो लेकिन जरूरी थोड़ना है कि तुम्हें ये books में वो questions मिल जाए या तुम धोन लो या तुम इतने expert हो इसलिए मैंने sheet description में दे रखी है कि तुम्हें ये न लगे कि बाबजी आप बता भी देते कि consequences करने हम वही कर लेते जब तुम्हारा ये काम हो जाए ना ये हो गया तुम्हारा ये वालफ investing हो गया सीदे आ जाना financing activity में देखो यार तुम day 4 में पहुच चुके हो क्योंकि मैंने तुम्हारे दो दिन तो operating में लगा दिये मैं फिर से previous जाऊंगा देखो जरा जब 10 दिन की strategy बनाई चार डेज में से मैंने cash flow statement के लिए बोला तुम्हें कि day 1 में basics और theory करो फिर मैंने तुम्हें में आगे तो तुम financing में आ चुके हो financing में मैंने सबसे पहले क्या लिखाए बताओ क्योंकि अगर तुम्हें balance sheet नहीं आती तो तुम्हें shareholders fund नहीं पता तुम्हें non current liabilities नहीं पता तुम्हें current liabilities जंक से नहीं पता तुम्हें यह नहीं पता कि उसके अंदर short term borrowings आती है तुम्हें यह नहीं पता कि bank overdraft का treatment क्या करना है तुम्हें यह नहीं पता कि non current liabilities में provisions भी आते हैं long term provisions shareholders fund के अंदर reserves and surplus भी आते हैं भाई बहुत complication है cash flow statement problem नहीं है problem है तुम्हें balance sheet नहीं आती है तुम्हें कोई adjustment नहीं किया वो भी questions मैंने description में देगी रखे पूरी sheet दे रखी कहा लगे हो तुम यह जब तुम्हें तुम्हें 100% जब हो गया अब तुम्हें कोई tension नहीं है जो मैंने plus one more day बोला था तुम्हें कि 4 दिन तो तुम्हें cash flow करना है क्योंकि cash flow आधे तौर पे तुम छोड़ते ही इसलिए हो क्योंकि तुम्हें adjustment समझ में नहीं आते तो मैंने शुरुवात के 4 दिन तुम्हें adjustment ही छुड़वा दिये मत करो ना शुरुवात में पहले अपने basics strong करो जब तुम्हें वो कर लिये तो तुम्हें adjustment के question करो अगर तुम यह कर लोगे तो फिर तुम adjustment के questions भी कर लोगे तो भाई फिर से बोलता हूं अगर तुम adjustments को start करना है पहला question तीनो activities को compile करके no adjustment वाला question होना चाहिए जैसे ही तुमने यह कर लिया next पे आते है plus one more day continue जो तुमारा हो रहा था वही वाला एक दिन, fifth day जो तुमारा चल रहा है one adjustment question करो और यह तुमारा खातमा हो गया अब तुम बोलो कि बाबजी एक adjustment के question करने से पूरा cash flow बन जाएगा अरे बिलकुल नहीं मैंने कब का पूरा question बन जाएगा लेकिन वो एक adjustment का question करने से जो तुमें confidence आएगा उसके बाद तुम कोई भी question उठाते जाओगे तो तुमारी understanding इतनी बढ़ चुकी होगी कि तुमें सब कुछ बहुत जल्दी-जल्दी समझ में आएगा यानि वो जो तुमारा momentum तुम मिस कर रहे थे मैंने ये पाच दिन की strategy तुमें बना के दी उसके अंदर तुमारा continuation बन गया कि तुमें चीजे करनी है तो कैसे करनी है उसके बाद तो तुम खुदी अपने आप करते चले जाओगे carry on कर लोगे फिर तुमें break लेना है फिर बढ़ते हैं हम day six पे जो के major day होगा तुमारा again you need to practice balance sheet again तुम्हे balance sheet practice करनी है उसका reason देता हूं मैं क्यों क्यों क्योंकि तुम्हें फिर दो questions करने again cash flow statement के day six पे और उसके साथ साथ तुम्हें business studies का एक topic कवर करना है जो के financial management का है अब तुम बोलोगे बाबजी आपने business studies का financial management क्यों बोल दिया भाई 30 day strategy है अकाउंट सीको business तीनों कवर करने लेकिन उसके लिए एक momentum तो बनाना जरूरी है मैं तुम्हें hint देता हूं तुमने cash flow statement में last वाला कौन सा किया था financing activities, financing activities के अंदर क्या था long term borrowings वगरा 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 यानि non current liabilities और shareholders fund यह financial management का base है यानि capital structure वाले जो topic है तुम्हारा momentum continue किसमें हो गया business studies में, कौन से डे में, day six में इसी को तो strategy बोलते हैं कि तुम्हें अलग से नहीं पढ़ना पड़ा, तुमने cash flow statement पढ़ा उससे जितनी भी hint उठाई, तुमने उससे financial management चालू कर दिया plus two more questions तुमने cash flow statement के कर लिये, क्या शांदार momentum बन रहा है तुम्हारा, क्या कोई तुम्हें रोक पाएगा, बिल्कुल भी नहीं बस अगर इसी तरीके से, तुम second part में भी मिरे साथ रहे, और description में जो मैंने work sheet करी है, दी है, तुमने उसको भी solve किया, तो believe me, ये 30 day strategies तुमारे लिए बहुत valuable होने वाली है, कुछ नहीं चाहता, अगर इस वीडियो को end तक देखा है, please जो नीचे work sheet दी हुई है, उसको ही ही हुई है